Hello friends, myself Doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen Hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। आज हम बात करने जा रहे हैं PCOD के बारे में। PCOD यानी कि पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज, ये एक तरीके की अंडेदानी में होने वाली बीमारी है जिसमें कि अंडेदानी में चारों तरफ छोटी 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 गांठें बन जाती है और एक नेकलेस के आकार में अंडेदानी के अंदर जमा हो जाती है। अब आप ये समझेंगे कि PCOD का पता कैसे चलता है और आखिर इसके इफेक्ट और साइड इफेक्ट क्या है। तो इस पूरे वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि PCOD क्यों होता है, इसका क्या मैनेजमेंट है और इसे कैसे बचा जा सकता है। आजकल अधिकांश महिलाओं को, लड़कियों को, टीनेजर्स गर्ल्स को आपने कहते सुना होगा कि मेरा महीना बिल्कुल टाइम पे नहीं आता है, कभी दो महीने में आ रहा है, कभी तीन महीने में आ रहा है और जब आता है तो बहुत ज्यादा हैवी महीना आता है। तो ये ऐसी स्थिति है जिसमें कि हार्मोनल चेंजेस जो बॉडी में नॉर्मली होने चाहिए थे वो नहीं हो पाते हैं, जिसके कारण महीना टाइम पे नहीं आता है। और यही एक बीमारी है जिसे PCOD कहते हैं, क्योंकि PCOD के अंदर जो नॉर्मल हार्मोन बनने चाहिए थे, ईस्ट्रोजन से जो प्रोजेस्ट्रॉन आता है अंडा फूटने के बाद, वो नहीं आ पाता, क्योंकि इसमें अंडा फूटता नहीं है और उसकी जगह छोटी छोटी सिस्ट बन जाती हैं। इसलिए हार्मोनल चेंजेस नहीं आने के कारण महीना टाइम पे नहीं आता है। महीना टाइम पर नहीं आने के साथ साथ PCOD के अंदर आपके मुंह पर, चिन पर एक्स्ट्रा बाल आने लग जाते हैं, जैसे दाढ़ी मूछों के बाल होते हैं उस तरीके के टाइट टाइट बाल आने लगते हैं। कई बार चेस्ट के बीच में भी बाल आते हैं, कई बार बैक पे भी बाल, एक्स्ट्रा बाल आ जाते हैं। तो अगर इस तरीके के लक्षण आपको दिख रहे हैं, यानी कि आपका महीना टाइम पे नहीं आ रहा है, आपके चेहरे पर कुछ एक्स्ट्रा बाल आ रहे हैं और आपकी सोनोग्राफी में PCOD यानी ओवरीज के अंदर छोटी छोटी सिस्ट आ रही हैं, तो ये आपके तीनों लक्षण मिलाकर ये डायग्नोसिस कंफर्म होता है कि आपको PCOD है। अब आपको ये कंफर्म हो गया कि आपको PCOD है। अब PCOD के साथ में एसोसिएटेड सिम्टम्स क्या हो सकते हैं? कई लेडीज को आपने देखा होगा कि वजन काफी ज्यादा होता है और उनके दिमाग में एक मिथ होता है कि मेरा महीना टाइम पे नहीं आ रहा इसलिए मेरा मोटापा बढ़ रहा है। बट ये फैक्ट बिल्कुल उल्टा है। आप ये समझ जान पाएंगे तो आपको आश्चर्य होगा कि मोटापा आने से या मोटापा होने से महीना टाइम पे नहीं आता है, जबकि लोगों का विश्वास ये है कि महीना नहीं आने से मोटापा बढ़ता है। जब शरीर में चर्बी बढ़ती है, फैट सेल्स डिपॉजिट होती है, तो उसके अंदर ईस्ट्रोजन हार्मोन टेस्टोस्टेरोन हार्मोन में चेंज हो जाता है, यानी कि फीमेल हार्मोन मेल हार्मोन में चेंज हो जाता है। और मेल हार्मोन में चेंज होने के कारण महीना टाइम पे नहीं आता है, दाढ़ी मूछ जैसे बाल आने लग जाते हैं, शरीर पर एक्स्ट्रा बाल हो जाते हैं, कहीं कहीं काले काले धब्बे बन जाते हैं, एक्नीज और पिंपल्स निकलने लगते हैं। ये सारे टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स का कमाल है। तो इसलिए अगर आप अपना वेट थोड़ा लूज करेंगी, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का लेवल डाउन आएगा, तो ये ऑटोमेटिकली आपका फेस क्लीन हो जाएगा, बाल भी ठीक हो जाएंगे, पीरियड्स भी टाइम पे आने लगेंगे। PCOD डायग्नोसिस के साथ में कुछ हार्मोन टेस्ट भी जरूरी होते हैं, जैसे L H, F S H, testosterone and fasting glucose level and insulin level. ये कुछ जरूरी टेस्ट है जो हमें करवाने होते हैं ताकि हम इनके हिसाब से फिर आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर सके। तो सोनोग्राफी और ये कुछ ब्लड टेस्ट मिला के आपका डायग्नोसिस कंफर्मेशन हो पाता है और प्रिस्क्रिप्शन कंप्लीट होता है। इसमें जब आपका हार्मोन लेवल आ जाता है, टेस्टिंग आती है, तो लगता है कि टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ा हुआ है या कुछ और हार्मोन्स के लेवल बढ़े हुए हैं, हो सकता है कि फास्टिंग ग्लूकोज या फास्टिंग इंसुलिन का लेवल बढ़ा हुआ हो, तो उसके हिसाब से जो मेडिसिन दी जाती है, तो मेटफॉर्मिन एक गोली दी जाती है जो शुगर वाले मरीजों को भी दी जाती है, डायबिटीज में भी प्रिस्क्राइब की जाती है। लेकिन ये गोली PCOD के मरीजों के लिए भी बहुत बेनिफिशियल होती है। ये आपका वजन कम करने में हेल्प करती है और आपका इंसुलिन रेजिस्टेंस को रिस्टोर करने में भी फायदा करती है। इसलिए जब भी आपको ये गोली प्रिस्क्राइब की जाती है तो आप इसे जरूर लें और ये ना समझें कि कहीं आपको शुगर की बीमारी हो गई है इसलिए आपको ये गोली प्रिस्क्राइब की है। PCOD के मैनेजमेंट में मेडिसिन के साथ बहुत बड़ा रोल है डाइट और एक्सरसाइज का। अगर आप बैलेंस डाइट लेती है, हेल्दी डाइट लेती है, यानी कि जंक फूड अवॉइड करती हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स लेती हैं और दूध वगैरह लेती है टाइम पे, और ये कोल्ड ड्रिंक्स और ये पिज्जा बर्गर ये सब अवॉइड करती हैं, तो बहुत हद तक आप मेडिसिन कम कर सकती हैं और बहुत जल्दी PCOD को रिवर्स कर सकती हैं। इसके साथ ही साथ आपको पच्चीस मिनट पर डे, महीने हफ्ते में कम से कम पांच दिन एक्सरसाइज जरूर करनी होगी, क्योंकि अगर आप एक्सरसाइज नहीं करती हैं तो आपका जो बॉडी का हार्मोनल बैलेंस है वो इतना जल्दी रिवर्स नहीं हो सकता। तो पच्चीस minute five days a week sufficient है। और इसमें ये जरूरी नहीं कि पहले दिन ही आप बहुत हार्ड एक्सरसाइज करें, आप सिंपल मॉर्निंग वॉक से भी स्टार्ट कर सकती हैं, फिर उसके बाद में धीरे धीरे उसमें आप दो दो मिनट का रनिंग ऐड कर सकती हैं, साथ में थोड़ा सा आप योगा कर सकती हैं, थोड़ा मेडिटेशन भी एड ऑन कर सकती हैं। ये सब चीजें मेलाटोनिन हार्मोन को रिसर्कुलेट करने में फायदा करती हैं और PCOD के मैनेजमेंट में बहुत बेनिफिशियल है। PCOD के साथ एक कॉमन समस्या और मिलती है एक्नीज की, कील मुहासे टाइप की छोटी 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 मुंह पे फुंसियां बन जाती हैं, पस आने लग जाता है या पेन होने लगता है। तो उसका बहुत बड़ा समाधान एक है कि जो हम हार्मोनल पिल्स देते हैं, यानी जो इक्कीस दिन की गोलियां हम देते हैं पीरियड्स को रेगुलराइज करने के लिए, वो ही हार्मोनल बैलेंस को रिस्टोर करती हैं। और जैसे ही टेस्टोस्टेरोन और एंड्रोस्टेनोडायोन का लेवल डाउन आता है तो कील मुहासे ऑटोमेटिकली कम होने लगते हैं। तो ये जो ओसी पिल्स के नाम से मिलती हैं या इक्कीस दिन की गोलियां कहते हैं, इनको गर्भ निरोधक गोलियां भी बोलते हैं। कई बार हमारे दिमाग में आता है कि ये गोलियां हमें क्यों प्रिस्क्राइब कर दी, ये हमारे लिए फायदा क्यों दे रही है, इनका कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है। बट आप जब इनके फायदे जानेंगी तो आप इनको लेना कभी बंद ही नहीं करेंगी। जब भी आप ये पिल्स लेती हैं तो आपके पीरियड्स हमेशा टाइम पे आएंगे, प्रिडिक्टेड पीरियड्स होंगे, आपको ये हैफाजार्ड नहीं होगा कि कब मेरा पीरियड आना है, ये आपकी टेंशन दिमाग से खत्म हो जाएगी, क्योंकि जब भी गोलियां खत्म होती है उसके दो से तीन दिन के अंदर पीरियड आ जाता है। दूसरा, ब्लीडिंग बहुत कम होती है, नॉर्मल ब्लीडिंग होती है, पीरियड्स के टाइम पे पेन नहीं होता है और मुंह पर एक्नीज वगैरह ये जो सारा पिंपल्स है ये सब खत्म हो जाते हैं, बाल झड़ना भी कम हो जाते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आप ये गोलियां छह महीने से साल भर तक या पांच साल तक लगातार लेती हैं तो ओवेरियन कैंसर के चांसेस भी आधे हो जाते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि इन पिल्स को लेने का कितना बड़ा फायदा है और जब तक आप ये पिल्स लेती रहेंगी आप फायदे आपके साथ बने रहेंगे, इनके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ये बहुत दिमाग में एक मिथ है कि इन गोलियों को लेने से कोई बहुत ज्यादा वजन बढ़ जाता है। आजकल की जो लेटेस्ट गोलियां हैं इनसे वजन नहीं बढ़ता है, तो आप इनको सेफली ले सकती हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि PCOD के मैनेजमेंट में क्या क्या चीजें जरूरी है। डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्सरसाइज उतनी ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कुछ मेडिसिन जरूरी होती है जो डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं और उनको जैसे डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग ही लेनी होती है। कम से कम तीन से छह महीने का इसका कोर्स होता है, वो तो लेना ही है। उसके बाद में जब मेडिसिन कम कर दी जाती है, बंद कर दी जाती है, उसके बाद भी आप डाइट और एक्सरसाइज कंटिन्यू रखेंगी तो आपकी PCOD की प्रॉब्लम बार बार नहीं होगी, आप इससे फ्री हो सकती हैं और अपने साथ वालों को भी आप इसके लिए अवेयर कर सकती हैं। तो मैं समझती हूँ कि ये जानकारी आपके लिए लाभदायक रही होगी। फिर भी अगर आपको लगता है कि कुछ और पूछना आपका रह गया है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या हमसे Jaipur_Doorbeen_Hospital में संपर्क कर सकते हैं। फिर मिलेंगे आपसे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।